नमस्कार दोस्तों, मैं RohanSharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं फर्स्ट ऑफ मार्च 2022 के बारे में। फर्स्ट मार्च 2022 आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है, कहां पर आप सभी को सावधानी रखनी है, क्या चीजें आप सभी को करनी है और क्या करने से आप सभी को बचना है, इसके बारे में हम आज इस वीडियो में बात करेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे अचूक उपाय के बारे में, एंजल नंबर के बारे में, जिसको करने से आप अपने इस दिन को और भी ज्यादा बेहतरीन यहाँ पर बना सकते हैं। एक मार्च नया महीना, महीने का पहला दिन और मंगलवार का दिन, और साथ ही साथ यहाँ पर देखा जाए तो महाशिवरात्रि का दिन, बहुत ही ज्यादा उत्तम दिन यहाँ पर दिखाई देता है। नंबर एक जो है वो सूर्य का नंबर है, दिन जो है वो मंगल का दिन है और शिवरात्रि भगवान शिव भोलेनाथ का दिन है। यहाँ पर सारा जो कॉम्बिनेशन बन रहा है, ग्रहों का जो संयोग बन रहा है, ये बहुत ही ज्यादा अच्छा बन रहा है। आज का दिन अपने आप में बहुत ही ज्यादा शुभ है। सूर्य और गुरु की युति, सूर्य और चंद्रमा की युति और साथ ही साथ गुरु और चंद्रमा की युति यहाँ पर काफी ज्यादा बलवान है। और इसमें भी आप देखें तो शनि और मंगल भी साथ में विराजमान हैं और ये भी काफी ज्यादा अच्छी युति यहाँ पर कही जाती है। तो जब इस तरह से ग्रहों का संयोग बन जाए और भोलेनाथ का दिन अगर आ जाए तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं काफी ज्यादा बड़े लेवल पे चीजें यहाँ पर चेंज हो सकती हैं, बड़े लेवल पे चीजें यहाँ पर आपको देखने को मिल सकती हैं। तो इसीलिए ये जो दिन रहेगा ये कुछ बड़े चेंजेस, बड़े बदलाव, बड़ी दिशा में, मतलब लाइक किसी भी दिशा में बड़े लेवल पर आगे जाने का दिन आप सभी के लिए रहने वाला है। जॉब, करियर, फाइनेंस, किसी भी चीज के लिए यहाँ पर एक नया सर्कल आपके लिए शुरू होने वाला है। वैसे भी मार्च का महीना हम सभी के लिए फाइनेंशियल महीना होता है, फाइनेंशियल एंड हो रहा होता है यहाँ पे और नए फाइनेंशियल ईयर की शुरुआत अप्रैल में हम करने जाने वाले हैं। तो इसीलिए इस महीने में सारी चीज़ें जो हम क्लोज करने की ही कोशिश करते हैं एंड इसीलिए ये महीना अपने आप में महत्वपूर्ण हो ही जाता है। और आज का दिन क्योंकि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण दिन है तो इस दिन से ही इसकी शुरुआत हो रही है और ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी शुरुआत यहाँ पर देखने को दिलाता है। क्योंकि आज का दिन यहाँ पर देखा जाए काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक दिन है, इसीलिए आज आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल रहेगा वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। काम आपका सारा पूरा होगा और आप एक अच्छे लेवल पर अपने सारे कामों को कर पाएंगे, आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। साथ ही साथ अगर आप देखेंगे तो जिस तरह से ग्रहों और नक्षत्रों की चाल चल रही है, फाइनेंस में आपको फायदा होने वाला है। यहाँ पर नए रास्ते निकलने शुरू हो जाएंगे। जॉब, करियर, बिजनेस में नई नए टारगेट्स जो आपके सेट होंगे वो आपके पूरे होते हुए नजर आएंगे। साथ ही साथ अगर आप कोई अपॉर्चुनिटीज़ भी दे, देखने की कोशिश कर रहे हैं, कोई इंटरव्यूज़ दे रहे हैं, तो वो भी आपको यहाँ पर मिलता हुआ नजर आएगा। इसके भी चांसेस अच्छे हैं। प्रमोशंस की बातें आज से शुरू होने लग जाएंगी और कहीं ना कहीं किसको कितनी ग्रोथ मिलेगी उसकी भी कैलकुलेशंस यहाँ पर होने लग जाएगी। तो अच्छा दिन है और पॉजिटिव दिन है और मुझे लगता है कि अगर कोई शुरुआत आज के दिन होती है तो वो डेफिनेटली एक एनर्जेटिक शुरुआत रहेगी और वो पूरे महीने कहीं ना कहीं चलती हुई नजर आएगी और उसके रिजल्ट्स भी आपको अच्छे देखने को मिलेंगे। रिलेशनशिप में भी यहाँ पर देखा जाए तो आज का दिन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। रिलेशनशिप में पुरानी टकरार को ख़त्म करने का दिन है, नई शुरुआत को करने का दिन है और एक अच्छे लेवल पे अपने पार्टनर के साथ एक अच्छी केमिस्ट्री डेवलप करने का यहाँ पर दिन दिखाई देता है। तो डेफिनेटली ये दिन आप सभी को काफ़ी ज़्यादा एनर्जी देगा, काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिविटी देगा और काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स यहाँ पर देता हुआ दिखाई देगा। हेल्थ में देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। भगवान भोले का नाम लीजिए और अपने आप को मस्त रखिए, आपकी हेल्थ में कोई भी दिक्कत परेशानी नहीं रहेगी। खासकर जिन्हें ब्लड प्रेशर की बीमारी है उनके लिए आज का दिन काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आज के दिन की गई एक्सरसाइज, आज के दिन की गई रेमेडीज़ आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा कारगर रहेगी और आपकी हेल्थ में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट आपको आज देखने को मिलने वाला है। तो डेफिनेटली आज का दिन उम्मीद करता हूँ सभी के लिए अच्छा जाएगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं रहेगी। यहाँ पर देश और दुनिया के लिए भी अगर देखा जाए तो आज का दिन जो है वो डेफिनेटली यहाँ पर there is a time for the new beginning. तो यहाँ पर एक नई बिगिनिंग का समय है, नई ऊर्जा का समय है, नए तरीके से चीज़ों को करने का समय है और इसीलिए देश और दुनिया में भी कुछ नई चीज़ें होते हुए आपको देखने को मिलेगी। यूक्रेन और रशिया का जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, इस कॉन्फ्लिक्ट में भी इस दिन का बहुत बड़ा रोल है। हालांकि ये दिन ज़्यादा कुछ आ, कहीं ना कहीं ख़राब नहीं करेगा, बट थोड़े मोड़े उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे, बट उसके बाद बातचीत का मसला हल होगा, रास्ते निकलेंगे और बातचीत के साथ ही, कम्युनिकेशन के साथ ही कहीं ना कहीं आप देखेंगे कि सही रास्ते पर, सही ट्रैक पर ये कॉन्फ्लिक्ट जाता हुआ दिखाई देगा। तो आज का दिन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है इस कॉन्फ्लिक्ट को सॉल्व करने के लिए या सॉल्व करने की शुरुआत करने के लिए। लेट्स सी क्या होता है, किस तरह से यहाँ पर दिन जाता हुआ दिखाई देता है। राशियों के लिहाज से देखा जाए तो राशियों के लिहाज से वृषभ राशि आपके लिए तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिन है, मेष राशि के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिन है, मिथुन राशि के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिन है, सिंह राशि के लिए भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिन है, तुला राशि के लिए भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव दिन यहाँ पर दिखाई देता है और कुंभ राशि के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिन दिखाई देता है। नंबर्स के लिए यहाँ पर बात कर लें तो नंबर एक, नंबर तीन, नंबर पाँच, नंबर छः और नंबर नौ के लिए दिन यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। अल्फ़ाबेट्स में यहाँ पर बात कर लें तो अल्फ़ाबेट्स में A, B, H, L, P, M, N, R, आप सभी के लिए दिन जो है काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव यहाँ पर दिखाई देता है। अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर अच्छे उपाय के बारे में और एंजल नंबर के बारे में। उससे पहले अगर आप सभी मुझसे पूना और मुंबई में मिलना चाहते हैं तो मैं आ रहा हूं आपके अपने शहर पूना और मुंबई में। पूना और मुंबई में मिलने के लिए आप नीचे दिए गए नंबर पर मुझे WhatsApp पर मैसेज कर दीजिए और अपॉइंटमेंट बुक कर लीजिए, सो that कि मैं आपको अपना टाइम शेड्यूल बता पाऊँ और आप उस टाइम के अकॉर्डिंग अपना टाइम सेट करके मुझसे मिल पाएँ। अगर आज आपका जन्मदिन है, अगर आज आपकी एनिवर्सरी है या फिर आपके जीवन का कोई विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। महाशिवरात्रि के दिन आपके जन्मदिन का आना भी एक तरह से शुभ संकेत दिखाई देता है। अगर आज आपका जन्मदिन है तो आपका ये जो साल रहने वाला है ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा साल रहने वाला है। बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको इस साल में मिलने वाले हैं। कंपटीशन एग्जाम्स में आप पास हो सकते हैं, इसके भी चांसेस बनते हैं। प्रॉपर्टीज़ खरीदने के भी काफ़ी अच्छे योग यहाँ पर आपके बनते हुए दिखाई देंगे। ओवरऑल इस साल में आप सारी चीज़ें करने की कोशिश करेंगे एंड डेफिनेटली इस साल आपको बहुत कुछ देने वाला है, बहुत कुछ अच्छे रिजल्ट्स देखते हुए दे, देखने को आपको मिलेंगे। चलिए अब बात कर लेते हैं एंजल नंबर के बारे में। कौन सा एंजल नंबर आज का दिन आपका बनाता हुआ नजर आएगा? बहुत ही पावरफुल एंजल नंबर है और बहुत ही ज्यादा एनर्जेटिक एंजल नंबर मैं आपको आज देने वाला हूं। आज का जो एंजल नंबर रहेगा ये रहेगा zero one nine nineteen. जी हाँ, zero nineteen. It's don't forget the zero, zero की वैल्यू बहुत ज़्यादा है यहाँ पे, तो इसीलिए जीरो वन नाइन ये एक ऐसा नंबर है जो कि बहुत ही ज़्यादा अद्भुत नंबर है, अविश्वसनीय नंबर है और इस तरह का नंबर आपको देखने को भी मुश्किल से ही मिलेगा, बहुत जल्दी नज़र में भी कैच नहीं आएगा। बट इस नंबर की कैलकुलेशन जो है, वैदिक कैलकुलेशन जो है, ये बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल पे आपको पॉजिटिविटी देने वाली है, एक्सट्रीम लेवल पे आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट करेगी और एक्सट्रीम लेवल पे आपका काम बनते हुए नजर आएगा। ये एक ऐसा नंबर है जिस नंबर के साथ आप जो भी इच्छा मांगना चाहें मांगने की कोशिश करिएगा और मुझे लगता है कि वो सारी इच्छाएं आपकी पूरी होते हुए नजर आएंगी। जो सबसे डिफिकल्ट काम है आपका नहीं बन पा रहा, उस काम को बनाने की कोशिश करने के लिए call this number and say the work which you want to complete and देखिएगा रिजल्ट आपके सामने आता हुआ दिखाई देगा। भगवान भोले को याद करिए, इस नंबर को यूज करिए और अपने काम को बनाने की कोशिश करिए। आज के दिन वैदिक उपाय में आपको क्या करना है? महाशिवरात्रि का दिन है, वैदिक उपाय नहीं करेंगे तो कैसे चल पाएगा? तो इसीलिए आज के दिन तो ये उपाय करने ही करने हैं। सबसे पहले क्योंकि भोले का दिन है, भोले की आराधना करना बहुत जरूरी है। ओम नमः शिवाय इस मंत्र का तो जाप आपको करना ही चाहिए। इस मंत्र का जाप करें, शिव मंदिर जाएं, शिव जी को जल चढ़ाएं, अभिषेक करें, रुद्राभिषेक करें, जो आप कर पाएं वो आप करें, वो आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। कुछ खास उपाय आपको मेरे शॉर्ट्स वीडियो में मिल जाएंगे आज के दिन, तो वो भी आप कर सकते हैं, उससे भी आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा मिलेगा। जैसे किसी की शादी नहीं हो रही तो उसको क्या उपाय करना है, जिस किसी को पैसे की प्रॉब्लम आ रही है उसको क्या उपाय करना है, वो सारे शॉर्ट्स वीडियो आपको मेरे मिल जाएंगे, उससे आप इन उपायों को कर पाएंगे।
आज के दिन विशेष उपाय आपको क्या करना है वो आप नोट कर लीजिएगा। एक तो आपको सुबह नहाते समय पानी में गंगा जल मिला के नहाना है। चंदन अगर हल्का सा पानी में मिला दिया जाए और स्नान कर लें तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा आज के दिन आपको क्या करना है, शाम के समय में अपने घर के मंदिर में एक घी का दिया ज़रूर जलाइएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। और भगवान से प्रार्थना करिएगा कि जो भी परेशानी आपके जीवन में है उसे ख़त्म करें और अपने आप को रिलैक्स करने की कोशिश करें। आज के दिन नज़र अगर आपको लगी हुई है और आप अपनी नज़र को दूर करना चाहते हैं तो एक विशेष और एक अचूक उपाय आपको मैं बता रहा हूँ, ये आप ज़रूर कर लीजिएगा। इसे आप सुबह, दिन में, शाम को, रात को कभी भी कर सकते हैं, पूरे दिन में कभी भी कर लीजिएगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी आपको नहीं आएगी। आपको क्या करना है, अपने सीधे हाथ पर मस्टर्ड ऑयल लगाना है, सरसों का तेल आपको सीधे हाथ पर लगाना है। आपको थोड़ा सा अपने हाथ में पानी लेना है और आपको काले तिल अपने हाथ में रखने हैं। काले तिल अपने हाथ में रख करके अपने सर के ऊपर से क्लॉकवाइज 7 बार घुमा के आप उसे पानी में प्रवाहित कर दीजिएगा। उस पानी को किसी भी पौधे में या किसी वॉश बेसिन में या फिर किस कहीं पर भी घर के बाहर आप प्रवाहित कर दें तो भी चल जाएगा। और उसके बाद आपको अपने हैंड वॉश कर लेने हैं, अपने फेस को वॉश कर लेना है और अपने आप को रिलैक्स कर लेना है। मस्टर्ड ऑयल लगाना है, उसके ऊपर पानी डालना है, मस्टर्ड ऑयल हाथ पे लगाना है, उसके बाद हाथ में पानी लेना है, उसके बाद उसमें काले तिल मिलाने हैं और अपने सर के ऊपर से 7 टाइम्स उसको घुमाना है। कोशिश करिएगा कि पानी गिर ना जाए, गिर भी जाए थोड़ा बहुत तो कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद आप उसको थ्रो कर दें। बहुत पावरफुल उपाय है, बहुत ही अच्छा उपाय है और ये दिन, ये उपाय आज के दिन बहुत ज़्यादा कारगर रहने वाला है। उम्मीद करता हूँ आप सभी खुश रहेंगे, आप सभी अच्छे रहेंगे, कहीं कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं आएगी और आप सभी का जीवन अच्छा रहेगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगेगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पर जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप उनसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूँ। धन्यवाद।